तो सरकार से चाह रहा है, मोदी जी से चाह रहा है। हमारी बिटिया ने तो इक्यावन सौ रुपये भी दिए कि पीएम केयर फंड में कि अरे अब तो दे दो पैसे। अरे हम हम ऑक्सीजन के लिए परेशान हैं। हमारी बेटियों ने अपना गुल्लक फोड़ करके जो है उनको पीएम केयर में दिया। हमें तो ऑक्सीजन दे दो साहब, हमें तो ऑक्सीजन दे दो।
चाइना से सेना लड़ेगी, पाकिस्तान से मीडिया लड़ेगी, कोरोना से जनता लड़ेगी और भाजपा सिर्फ चुनाव लड़ेगी। ये ऐसी बातें आज सोशल मीडिया पर लोग करते हुए नजर आ रहे हैं। लोग लगातार भाजपा को, बीजेपी गवर्नमेंट को ट्रोल करते हुए नजर आ रहे हैं सोशल मीडिया पर। क्यों ट्रोल कर रहे हैं ये आप जानते हैं कि घर को आग लगी घर के चिराग से। दिल्ली का एक ऐसा वाकया मैं आपके सामने आज रखने जा रहा हूं। पिछले साल जब पीएम केयर्स फंड के लिए पैसा इकट्ठा किया जा रहा था, ये बोल करके कि Coronavirus से लड़ने के लिए पीएम केयर्स में फंड इकट्ठा किए जा रहे हैं, देश के काफ़ी लोगों ने, आम जनता ने भी, बड़े-बड़े बिजनेसमैन ने भी पीएम केयर्स फंड में पैसे को डोनेट किया ताकि वो देश की भलाई के लिए कुछ कर सके। लेकिन क्या देखा गया कि एक बच्ची जिसने पिछले साल इक्यावन सौ रुपये अपने गुल्लक फोड़ करके पीएम केयर्स फंड में उस बच्ची ने दिया था, डोनेट किया था देश के हित में कि देश में कुछ काम हो पाए Coronavirus को लेकर, आज वो बच्ची खुद कोरोना संक्रमित पाई गई है और खुद वही बच्ची जो इक्यावन सौ रुपये अपने गुल्लक को तोड़कर पीएम केयर्स फंड में दे रही थी, आज वो बच्ची चीख रही है और चिल्ला रही है। उसके घर वाले ये फरियाद कर रहे हैं पीएम मोदी से, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से, कि कम से कम उस इक्यावन सौ रुपये के बदले आप मेरी बेटी को ऑक्सीजन दे दें।
तो सरकार से चाह रहा है, मोदी जी से चाह रहा है। हमारी बिटिया ने तो इक्यावन सौ रुपये भी दिए कि पीएम केयर फंड में कि अरे अब तो दे दो पैसे। अरे हम हम ऑक्सीजन के लिए परेशान हैं। हमारी बेटियों ने अपना गुल्लक फोड़ करके जो है उनको पीएम केयर में दिया। हमें तो ऑक्सीजन दे दो साहब, हमें तो ऑक्सीजन दे दो।
लेकिन उसकी पुकार आज कोई सुनने वाला नहीं है। आज वो बच्ची ऑक्सीजन के लिए तड़प रही है। इस तरह के हज़ारों केसेस आज हमारे देश में, मैं हज़ार नहीं कहूँगा, लाखों की तादाद में रोज़ केसेस हो रहे हैं। अढ़ाई लाख, तीन लाख केसेस रोज़ नए केसेस एक्टिव हो रहे हैं। और घर को आग लगी घर के चिराग से, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि हमारे, आ, हमारे देश ने कई कंट्रीज़ को कोरोना वैक्सीन प्रोवाइड किया, लेकिन क्या जिस तरह से आज हमारे देश में कोरोना के केसेस बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, वो वैक्सीन को हम अपने देश में इस्तेमाल ना करें। आज हमारे देश में वैक्सीन को 400-600 रुपये में, अ, दिया जा रहा है, जबकि दूसरे शहर, दूसरी कंट्री जो है उसी वैक्सीन को फ्री ऑफ कॉस्ट अपने सिटीजन के लिए प्रोवाइड कर रही है। इस तरह के बहुत सारे केसेस जो हैं आज सोशल मीडिया पर हमें देखने को मिल रहे हैं। आप ट्विटर जब ओपन कीजिएगा या सोशल मीडिया कोई अकाउंट आप ओपन कीजिए तो आपको हज़ारों ऐसे ट्वीट मिलेंगे या लाखों ऐसे आपको, अ, पोस्ट मिलेंगे जो ये जो चीख रहे हैं, जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं लोगों से कि किसी के पास अगर ऑक्सीजन है तो इस नंबर पर संपर्क करें, किसी के पास अगर ऑक्सीजन है तो मुझे बता दे, मेरी हेल्प कर दे। इस तरह से लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं, पोस्ट कर रहे हैं और ट्वीट करते हुए नजर आ रहे हैं। आप ट्विटर पे जाइएगा तो आपको हज़ारों की तादाद में इस तरह के ट्वीट देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा आज लोग बेड के लिए तड़प रहे हैं, आईसीयू में बेड के लिए तड़प रहे हैं, उनकी मौत हो जा रही है, कोरोना वैक्सीन नहीं मिल पा रहा है, सही से इलाज नहीं हो पा रहा है, देश का जो मेडिकल सिस्टम है वो पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है। ऐसे में एक मीडिया का काम क्या होता है कि देश के लोगों को सच्ची खबर पहुंचाए। ये पहला दायित्व, पहला काम या पहली जिम्मेदारी मैं कहूँगा ये मीडिया का ये होता है। और दूसरा क्या होता है कि देश में का जो रूलिंग पार्टी है, जो सत्ताधारी पार्टी है, उससे सवाल करना होता है। आज हमारी देश की जो मेन स्ट्रीम मीडिया, जिसे हम गोदी मीडिया कहते हैं, उनका पहला कर्तव्य क्या है, उनका पहला जिम्मेदारी, पहली जिम्मेदारी क्या है कि वो देश में जो रूलिंग पार्टी है उससे सवाल करे कि आखिर क्यों इस तरह के हालात देश में Coronavirus को लेकर दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। सवाल करने के बजाय देश की मीडिया किस तरह के हेडलाइन चला रही है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये दोहरा चाल मीडिया का जो देश के हित में बहुत ही खतरा सा-, साबित हो सकता है। पिछले छः सालों से मीडिया ऐसे ही कर, काम करते हुए आई है। अगर मीडिया अपनी जिम्मेदारी सही तरीके से समझ जाए, अगर मीडिया अपनी जिम्मेदारी को सही तरीके से निभाए, तो देश के लिए वो बहुत कुछ कर सकती है। लेकिन आज देश की मीडिया, रजत शर्मा का आप वो ट्वीट देखें कि Coronavirus से बचाने में पीएम मोदी का कितना बड़ा हाथ था, लाखों की तादाद में लोगों की ज़िंदगी बचाई पीएम मोदी ने। और आज जब तीन लाख से ज़्यादा रोज़ाना Coronavirus के केसेस एक्टिव हो रहे हैं, आज उनका ट्वीट आप देखें, ना ही पीएम मोदी को वो हैशटैग करते हैं, ना ही कहते हैं कि पीएम मोदी आप जवाब दीजिए या भारतीय जनता पार्टी आप जवाब दो कि आखिर क्यों रोज़ तीन लाख से ज़्यादा केसेस Coronavirus के नए केसेस सामने आ रहे हैं देश में। क्यों कोई मीडिया, देश का गोदी मीडिया आज भारतीय जनता पार्टी के किसी भी शख्स से ये सवाल नहीं कर रहा है कि pm cares fund का पैसा गया कहाँ, उसको किस मा-, किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया गया, जबकि उस पैसे को कोरोना महामारी से लड़ने के लिए उठाया गया था। आज देश की मीडिया को ये सवाल करना होगा, लेकिन देश की मीडिया यहाँ भी राजनीति करती हुई और चाटुकारिता करती हुई दिखाई दे रही है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि दिल्ली के मिथिलेश कुमार, जिस, जिनकी बेटी, छोटी सी बच्ची, जिसने पिछले साल pm cares fund में, फंड में इक्यावन सौ रुपये दिया था, ये सोच करके देश के लिए कुछ वो करना चाहती हैं। आज वही बच्ची दिल्ली के इंदिरापुरम के अवंतिका हॉस्पिटल में अपनी, अ, सांसों के लिए जो है वो फरियाद कर रही है कि उसे ऑक्सीजन दे दे, कोई ऑक्सीजन उसके लिए अरेंज कर दे। लेकिन आज पीएम मोदी के कानों तक जूं तक नहीं जा रही है। कौन पूछेगा ये सवाल, कौन देगा जवाब? खबरों को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।